Hello friends, welcome to my YouTube channel, exercise 14.4 से question number 11 to 15 करेंगे इस वीडियो में Question है, find and correct the errors in the following mathematical statements कुछ mathematical statements दे रखी हैं, इनमें आपको जो इसके अंदर error है, जो mistake है, उसको ढूणना है और फिर उसको ठीक भी करना है तो question 11 है, y-3 का whole square ये बराबर दे रखा है y square minus 9 के, अब इसमें क्या गलती है, वो हम तभी पता कर सकते हैं, जब इसका हम proper answer निकालेंगे तो मैं left hand side को ले लेता हूँ, और इसे मैं solve करके इसका proper answer निकालता हूँ, तो left hand side में है y-3 का whole square अब यहाँ पर a minus b whole square की identity लग रही है, यह होती है a का square plus b का square और minus है न यहाँ, तो minus 2ab इस expansion में मैं इसे खोलता हूँ, यहाँ पर a मेरा y है और b मेरा 3 है, तो y का square plus 3 का square minus 2a की जगे y और b की जगे 3 solve करते हैं, तो y square तो y square ही हो गया, 3 का square हो गया 9, और इनका product करें, तो minus का minus हो गया 2,3006 और यह y, 6 यह हो गया, यह इसका correct answer है, अब इस answer को मैं जो book में दे रखा है, उससे compare करता हूँ तो y square y square है यहाँ पर भी, यहाँ 9 minus में है, लेकिन यहाँ पर plus में आ रहा है, तो एक तो इसके अंदर यह error है, दूसरा minus 6y वाली term इसके अंदर है ही नहीं, तो जो LHS आया है, यह RHS के बराबर नहीं है अब मैं इसे correct कर देता हूँ, correct statement भी लिखनी है मिरको, तो correct statement इसकी होगी, कि y minus 3 का जो square है, यह बराबर होगा, y square plus 9 और minus 6y के, यह इसका solution हुआ चले 12th question करते हैं, 12th में z plus 5 whole square बराबर z square plus 25 के दे रखा है, तो मैं left hand side को पहले उठा के, इसको solve करता हूँ, और इसका proper answer निकालता हूँ, तो z plus 5 का whole square, अब यहाँ पर identity लग रही है, a plus b का whole square वाली, और यह होती है, a का square plus b का square, plus 2ab, तो a, b से मेरा मतलब है, पहला और दूसरा number, तो यहाँ जो पहला number है, वो है z, तो z का square, और दूसरा number है, 5, 5 का square, plus 2, इसके साथ में पहला number, और इसके साथ में multiply में, यह दूसरा number, solve करते हैं, z का square, तो z square ही होगा, 5 का square, 5 into 5, यानि 25, plus 2, 5, 10 हुआ, और यह z हुआ, 10z हो गया, यह मेरा correct answer है, अभी इस answer को मैं compare करता हूँ, तो z square, z square तो है, plus 25, 25 भी है, लेकिन यहाँ पे plus 10z एक term है, लेकिन book में यह नहीं दे रखी है, तो यह इसके अंदर एक mistake है, तो यह जो मेरा सही answer आया है, यह बराबर नहीं है, right hand side के, अभी इसे मैं correct statement करके लिख देता हूँ, तो z plus 5 का whole square बराबर होगा, z square plus 25 plus 10z के, यह इसका correction हुआ, चली इसके बाद 13th question करते हैं, 2a plus 3b, multiply a minus b, यह binomial की binomial से product हो रहा है, और answer दिखा रखा है, 2a square minus 3b square, तो हम इसका पहले answer निकालते हैं, तो left hand side को मैं ले लेता हूँ, 2a plus 3b, multiply by a minus b, अब binomial से binomial का product हो रहा है, यहाँ पर, तो इसे जब product करेंगे, तो पहले binomial में से पहली term उठाएंगे, और दूसरा binomial पूरा का पूरा इसके साथ में लगा देंगे, multiply में, यानि 2a multiply by a minus b, फिर यह दूसरा वाला term है, यानि 3b, यह उठाएंगे और दूसरा binomial इसके साथ पूरा लगा देंगे product में, अब इसका product करते हैं, तो 2a की पहले a से multiply होगी, तो यह हो जाएगा 2a square, अब 2a की minus b से multiply होगी, तो sin तो minus का आएगा, नमबर नमबर हो गया इसमें 2, और यह a और यह b, आगे बढ़ते हैं, प्लस 3b की a से multiply होगी, तो नमबर तो हो गया 3, और a और b, आगे बढ़ते हैं, प्लस और minus हो गया, और 3b की multiply b से होगी, तो 3 हो गया, और b into b, b का square हो गया, अभी यहाँ पे 4 terms है जिनमें 2a square, a square की a की term है, और b square की भी a की term है, तो इनका तो कुछ solution होगा नहीं, बीच में मैं देख रहा हूँ, कि a b और a b की दो terms हैं, तो यह like terms होगी, तो like term आपस में solve हो जाती हैं, तो 2a square की term as it is रहेगी, और यह plus 3ab है, और यह minus 2ab है, तो like term से तो इनके coefficient solve हो तो plus का 3 और minus का 2 बनता है 1, तो यह 1ab हो जाएगा, plus का 1ab, और 1 लगाने की कभी जरूत होती नहीं है, तो simply मैं plus a b लिख देता हूँ, आगे as it is 3b का square, यह मेरा सही answer है, इसे मैं book वाले answer से compare करता हूँ, तो देख रहा हूँ, कि यहाँ 2a square है, यहाँ भी है, यहाँ minus 3b square वा इंदर error है, तो यह जो मेरा answer आया है, यह बराबर नहीं है, right hand side के, अब इसे correct statement कर देते हैं, तो correct statement यह होगी, कि 2a plus 3b into में a minus b, इसका जो सही answer होगा, वो यह है जो हमने निकाला है, 2a square plus a b minus 3b का square, यह इसकी correct statement होगा, चलिए, इसके बाद question number 14 करते हैं, तो 14 के अंदर भी same to same यही हो रहा है, a plus 4 को multiply करना है, a plus 2 से, तो binomial की binomial से product करनी है, तो same इसी तरह से इसका product किया जाएगा, तो पहले मैं left hand side को उठा लेता हूँ, और यह है a plus 4, और a plus 2, इनका product करना है मिरको, तो a, और इसके साथ में, अगला वाला binomial पूरा का product में, फिर मैं इस 4 को उठाऊंगा sign के साथ में, और फिर आगे का यह पूरा binomial, अब product करते हैं, a की a से multiply होगी तो a square होगा, a की plus 2 से multiply होगी तो plus 2a होगा, आगे बढ़ते हैं, plus 4 की a से multiply होगी तो plus 4a होगा, और plus plus मिलके plus बन गया, और 4208 हो गया अभी a square की यहाँ पर सिर्फ a की term है, और यह जो 8 है, यह अकेला है, नमबर का part इसमें सिर्फ 8 ही है, लेकिन बीच में यह जो a और a है, यह like terms होगी, तो यह आपस में जुड़ जाएंगी, तो इनका coefficient add हो जाएगा, तो 4 plus 2 होगा 6, plus का 6 होगा क्योंकि दोनों plus के हैं, और यह a होगा, तो यह मेरा right answer है, इस answer को book से compare करता हूँ, तो a square की term यहाँ भी है, और यहाँ भी है, प्लस 8 यहाँ भी है, और यहाँ भी है, लेकिन book में एक third term जो होनी चाहिए, 6 से वो नहीं है, तो यह यहाँ पर यह error है, तो यह answer जो मेरा आया है, correct answer, यह book वाले answer से match नहीं कर रहा, तो यह RHS के बराबर नहीं है, अब इसको मैं correct करके लिख देता हूँ कि क्या इसके बराबर होगा, तो correct statement इसकी हो जाएगी, a plus 4 multiply a plus 2 बराबर होगा, a square plus 6a plus 8 के, यह इसका correction हुआ, चली इसके बाद 15th question करते हैं, 15th question में भी बिलकुल same to same यही हो रहा है, यहाँ भी binomial की binomial से product ही करनी है, तो left hand side के अंदर है मेरा a minus 4 और a minus 2, अब इनका product करेंगे बिलकुल simple इसी तरह से, पहले binomial का पहला term उठाएंगे, और bracket में यह जो पूरा second binomial यहाँ पर multiply में लगा देंगे, अब यह second term उठाएंगे, यहाँ से minus 4 और फिर multiply में पूरा second binomial लगा multiply करते हैं, a को a से multiply करेंगे तो a square आएगा, a को minus 2 से multiply करेंगे तो minus 2a आएगा, minus 4 को multiply a से करेंगे तो minus 4a आएगा, और माइनस 4 को माइनस 2 से मल्टिप्लाइ करेंगे तो माइनस माइनस तो बन गया प्लस और 4, 2000 हो गया 8 अब A स्क्वेर की यहाँ पर A की टर्म है और यह end में 8 है नंबर तो यह अकेला ही है इसका साथ ही कोई नंबर ही नहीं इसके अंदर लेकिन A और A यह like terms हो गई है और यह दोनों माइनस में है न तो यह add हो जाएंगी add होके माइनस का 6 ही आएगा तो माइनस 2 है, माइनस 4 है, माइनस 6 A हो गया और यह प्लस का 8 अब इस आंसर को मैं बुक से compare करता हूँ तो A स्कूर की term यहां भी है और यहां भी है यहां माइनस में 8 है, बुक में लेकिन आपका प्लस 8 आया है तो एक तो यही इसके अंदर गलती है दूसरा, आंसर में माइनस 6 A की term भी है लेकिन बुक में नहीं है तो इसके अंदर यह दो errors है अब इसको मैं correct statement कर देता हूँ तो मेरी left side है A minus 4 into A minus 2 और इसका जो correct answer आ रहा है यह आ रहा है A square minus 6 A plus 8 यह इसकी correction होगी तो इस वीडियो में बस इतना ही next questions के लिए मिलते हैं फिर next वीडियो में तब तक के लिए goodbye